दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपके पास दो अकाउंट हैं, यानी कि आपके पास दो बैंक अकाउंट हैं और आप अपने एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो आखिरकार कैसे आप ट्रांसफ़र करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो बस इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर हम आपको जो प्रोसेस बताएंगे वो हंड्रेड इन वन परसेंट है और यहाँ पर दो तरीके बताएंगे जिसका आप यूज करके अपने एक bank se dusre Bank mein आसानी से पैसे को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास दो बैंक अकाउंट हैं और हम आपको दिखाते हैं। हम यहाँ से अपना योनो एसबीआई ओपन करते हैं और हमारे पास यहाँ पर योनो एसबीआई यानी कि एसबीआई में हमारे दो अकाउंट हैं और इसमें हम एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो इसे हम लॉगिन कर लेते हैं सबसे पहले। और यहाँ पर आपको दिखाई देगा, अभी हम आपको दिखाते हैं, हम अकाउंट पर क्लिक करते हैं। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि हमारे पास दो अकाउंट हैं, एक हमारा सेविंग है और एक हमारा करंट अकाउंट है। या फिर आप मान लीजिए हमारा एक और अकाउंट है, वो है हमारा बैंक यानी कि यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो चलो हम आपको बताते हैं कैसे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं सेल्फ ट्रांसफ़र, यानी कि अपने ही अकाउंट में एक से दूसरे वाले में। तो इसमें हम यूज करने वाले हैं फ़ोन पे एप्लीकेशन को। फ़ोन पे एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट रहता है आप अपना सेल्फ ट्रांसफ़र करने के लिए, और अदर भी आप ऑप्शन यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर फ़ोन पे को यूज करने वाले हैं। अगर आप यूज करते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ़ोन पे एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड करिए। और हाँ, पहली बार अगर आप इसे यूज करेंगे तो अप टू पचास रुपये का आपको cashback भी यहाँ पर मिलता है। तो हम यहाँ पर अपने फ़ोन पे को यूज करते हैं, तो फ़ोन पे को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद चेक बैंक बैलेंस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे कितने बैंक अकाउंट हैं। तो हमारे यहाँ पर लगभग पांच बैंक अकाउंट हैं। एक है हमारा एयरटेल पेमेंट बैंक, एक है बैंक ऑफ बड़ौदा, एक है पेटीएम पेमेंट बैंक और एक हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और एक और हमारा स्टेट बैंक ऑफ, ऑफ इंडिया। हम यहाँ पर अपने एक bank se dusre में भेजेंगे। जैसे कि मान लीजिए हमारे अपने इस वाले अकाउंट से पच्चीस उनहत्तर अकाउंट से हम अपना पैसा भेजेंगे सैंतालीस चौरानवे बैंक में। तो यहाँ पर क्या करते हैं, आपको यहाँ से बैक आना है। यहाँ पर मिलेगा सेल्फ ट्रांसफर और आपको फिर सेल्फ ट्रांसफर पर क्लिक करना है, यानी कि टू सेल्फ अकाउंट पर। अब यहाँ पर मिलेगा सेंड टू, यानी कि किस में आप भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना वो वाला बैंक चूज करना है जिस बैंक में पैसे आप भेजना चाहते हैं। तो हम पैसे भेजना चाहते हैं अपने सैंतालीस चौरानवे अकाउंट के एसबीआई में, तो हम यहाँ पर अपना ये वाला बैंक चूज करेंगे। अब यहाँ पर कितने रुपए भेजना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप रुपए डाल लीजिएगा। तो हम यहाँ पर रुपए भेजना चाहते हैं पाँच हज़ार, तो हम यहाँ पर अपना पाँच हज़ार रुपये एक bank se dusre mein भेजना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये डाल देंगे। और यहाँ पर अगर कोई मैसेज आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, जैसे कि आप किस वजह से भेज रहे हैं, किस कारण से भेज रहे हैं, आप यहाँ पर मैसेज अपना टाइप कर सकते हैं ताकि आपको याद बना रहेगा। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आ जाएगा कि पेमेंट पे कैसे करना है, यानी कि अपने किस bank से आपको इसमें भेजना है। तो यहाँ पर आपके सारे bank आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपका वो bank नहीं दिखाई देगा जिसमें आप भेज रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि हम भेज रहे हैं सैंतालीस चौरानवे अकाउंट में और यहाँ पर वो हमारा दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमें भेजना है अपने इस वाले bank से, यानी कि पच्चीस उनहत्तर वाले bank से हमें भेजना है। तो हमारा लाइट चला गया है तो थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। अब आपको यहाँ पर पे पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन इंटर करना होता है। तो चलो हम यहाँ पर अपना यूपीआई पिन इंटर कर देते हैं। जैसे आप अपना यूपीआई पिन इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद उसके बाद राइट करेंगे। जैसे आप राइट करेंगे जो आपका पेमेंट होगा वो सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके ek bank se dusre वाले bank में चला जाएगा। तो ये हमारा bank से मैसेज आया हुआ है डेबिट का, यानी कि हमारे इस bank से डेबिट हो गए हैं जैसा कि देख सकते हैं। और अभी हमारा एक मैसेज आ जाएगा कि हमारे दूसरे वाले bank में चले गए हैं। हमारे पास मैसेज भी यहाँ पर भी आ चुका है जैसा कि देख सकते हैं, मनी ट्रांसफर सक्सेसफुल जैसा कि आपको दिख रहा होगा। ये हो जाता है अच्छा प्रोसेस जिसका आप यूज करके अपने ek bank se dusre में सेंड कर सकते हैं। एक दूसरा भी तरीका होता है जिसमें आप यूपीआई आईडी का यूज करके भी आप सेंड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने bank में, आपको दिखाते हैं जाकर, क्योंकि हमारा एसबीआई का था तो हम यहाँ पर अपना योनो ओपन करते हैं। जैसे हम यहाँ पर योनो को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इसे हम लॉगिन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर योनो को लॉगिन कर लिया है। अपने अकाउंट पर क्लिक करते हैं। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद अब आप देख सकते हैं कि हमारे इस वाले bank में कितने रुपए बचे हैं और इस वाले bank में हमारे कितने रुपए हो गए हैं। तो चलो हम इस अपने bank पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि हमारे पाँच हज़ार रुपये यहाँ से ट्रांसफर किए गए हैं, कहीं पर भी मान लीजिएगा, लेकिन आपके किस bank में, तो यहाँ से अपना bank सेकेंड आप चूज करिएगा इस तरीके से। और यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे इस वाले bank में पाँच हजार रुपए आ चुके हैं। इस तरीके से आपने एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में सेल्फ ट्रांसफर कर सकते हैं। और यही प्रोसेस रहता है अगर आपका कोई अलग-अलग बैंक अकाउंट है, जैसे मान लीजिए आपका एसबीआई है और आपका बैंक ऑफ बड़ौदा है, तो आप अपना बैलेंस चेक करके देख लीजिएगा, आपके उस वाले bank से हम और उस वाले bank में चले जाएंगे जिसमें आप ट्रांसफर करना चाहते होंगे। तो ये पूरा प्रोसेस होता है अपने अकाउंट्स को सेल्फ ट्रांसफर अकाउंट्स में कन्वर्ट करने के लिए। मैं आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके इस चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।